वारणसी, दुनिया का सबसे पौरानिक शहर तमिल नाडू, जिसकी भाषा है सबसे प्राचीन एक की पहचान है आध्यात्मेक राजधानी की, जहां गंगा की धार के साथ गूंचते हैं पवित्र मंत्र तो दूसरी ओर है भारत ये ज्ञान प्रणाली का अन्मोल खजाना बौध्धिक, सांस्कृतिक, आध्यात्मिक और कलात्मक शेत्रों में दोनों ने अपने व्रिदय में संजो रखा है ज्यान की विरासत को दोनों क्शेत्रों की बीच के इस प्राचीन संबंध का साक्षी बनने जा रहा है ताशी तमिल संगमम यादम उरे यावरूम के डीर यानि हम सभी स्थानों के लिए अपने पन का भाव रखते हैं और सभी लोग हमारे अपने हैं वो दिवहार जो तमिल कैलेंडर के अनसार कार्ति गई महीने में मनाया जा रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजन के अनरूप शिक्षा मंत्राले इसकारिक्रम की पहल को दे रहा है आकार जिसका मकसद है राश्ट्रे शिक्षा नीती 2020 के तहट एक ऐसी पीड़ी का निर्मान जिसमें आधुनिक्ता की जलक तो हो ही साथ ही उनमें हूँ मस्बूत चड़े संस्कृती और लोकाचार की और एक भारत श्रेष्ठ भारत के उतेश्य को करना है सार्थर संगमम में शेक्षणिक कारिक्रम के तहट एक लंबे अनुभव के लिए तमिलाडू से 12 ग्रूप के लगभग 2500 प्रतिनिधी काशी का दौरा कर रहे है आप उसी चर्चा और ग्यान के आदान प्रदान के लिए प्रतियक ग्रूप के विशेश से संबंधित विशेश सेमिनार आयोजित के जा रहे है प्रतिनिधियों के प्रतिक ग्रूप को अपनी यात्रा के दोरान वारणसी, सारनात, प्रयाग राज और अयोध्या का भ्रमण करना है उत्सब में और भी रंग भरने के लिए हर शाम सांस्कृतिक कारिक्रम आयोजित किये जा रहे है जिनमें भरत नाट्यम जैसे प्राची मृत्य, तमिल लोग मृत्य, जैसे करा गटम, पोईकल, कुथि रही और तमिल लोग संगीत शामिल हो रहे है तमिल नादू के स्वतंत्रता सैनानियों के लिए आयोजित प्रदर्शनी में त्याग और बलिदान की जलक मिल रही है साथ ही हो रही है शेत्रिय फिल्मों की स्क्रीनिंग और पुस्तकों का विमूचन भी इसके अलावा यहाँ One District One Product के तहट सभी प्रकार के हस्त शिल्प और हत्करगा की प्रदर्शनी और उत्पादों की बिक्री के लिए स्टॉल लोगों के लिए हो रहे हैं उपलप्थ के दिलों को करीब लाने का यह उत्सव वास्तव में आजादी के अम्रत्मा हुत्सव की पेश कर रहा है जलक हमारी परंपरा के संबंद को फिर से खूजने अपने जुडाओ को और भी मजबूत करने और साजह विरासत की संब्रिद्धी का सम्मान करने के लिए आज माननिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी जी ने अपने करकमलू से काशी तमिल संगमम का उद्गाटन किया है